नमस्कार, आज हम चर्चा करेंगे आई ड्रॉप्स डालते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले अपने हाथों को साबुन से अच्छे से धो लेना चाहिए। आई ड्रॉप्स की एक्सपायरी डेट चेक कर लेना चाहिए। बोतल को खोलते ही उस पर डेट लिख लेना चाहिए। बोतल खोलने के एक महीने के अंदर ही इसको इस्तेमाल कर लेना चाहिए। अगर आई ड्रॉप्स सस्पेंशन वाली है तो इस्तेमाल से पहले उसे अच्छे से हिला लें, अपने सिर को थोड़ा पीछे लें और इसके बाद एक या दो बूंद आंख में डाल लेना चाहिए। बोतल खोलने के बाद उसके कैप को संभाल कर रखना चाहिए। यूज़ करने के बाद लगा देना चाहिए। आई ड्रॉप्स लगाने के बाद आँखों के कोने में नाक के पास हल्के से दबाएं, जिससे आई ड्रॉप्स नाक से होकर गले में न पहुंचे और उसका पूरा एब्जॉर्बेशन आई में हो। ड्रॉप्स लगाने के बाद आँखों को कम से कम 10 सेकंड के लिए बंद रखें, फिर खोलने के बाद पलकें झपकाएं जब तक आपको साफ-साफ दिखाई न देने लगे। अगर कोई दूसरी ड्रॉप्स भी डालनी है तो कम से कम 10 मिनट का इंतज़ार करें, उसके बाद ही डालें। अगर आपको आई ड्रॉप्स के साथ आई ऑइंटमेंट भी लगाना है तो सही तरीका है कि पहले आई ड्रॉप्स डालें, फिर उसके बाद आई ऑइंटमेंट लगाएं और ऑइंटमेंट लगाने के कम से कम दो घंटे बाद ही अगली बार ड्रॉप्स डालें। आँखों में कितनी दवा कब डाल रहे हैं, इसका रोज़ाना का रिकॉर्ड रखना चाहिए। डॉक्टर ने जितनी मात्रा बताई है उतना ही इस्तेमाल करना चाहिए। आई ड्रॉप्स डालते समय क्या नहीं करना चाहिए, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब आपकी आंखें लाल हो गई हों उस दौरान आंखों में दवा ना डालें। ड्रॉप्स डालते समय इस बात का ध्यान रखें कि उसकी नोक आंखों को टच ना करें। आंख के काले वाले गोल हिस्से में, जिसे कॉर्निया कहते हैं, कॉर्निया के ऊपर ड्रॉप्स नहीं डालना चाहिए। कॉन्टैक्ट लेंस पहने हुए कभी भी आई ड्रॉप्स नहीं डालना चाहिए। एक के बाद दूसरा आई ड्रॉप्स कभी भी तुरंत ना डालें, जबकि कम से कम 10 मिनट का गैप होना चाहिए। यदि आप इन बातों को ध्यान से सुनते हैं और उसको इम्प्लीमेंट करते हैं तो उसका पूरा फ़ायदा होगा। नमस्कार।